वाट्सप गाइज कैसे आप सभी लोग आई होप अच्छे होंगे आज की वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूं डिटेल फुली कस्टमाजेशन नोटिफिकेशन की वीव वी 30 के अंदर इस वीडियो के बाद दोस्तों नोटिफिकेशन को लेकर आपको कोई भी डाउट कोई भी प्राब्लम सोल हो जाएगी फुली दोस्तों डिटेल वीडियो हने वाले हैं नोटिफिकेशन पर सेटिंग में आजना है सेटिंग में आने के बाद आपको नोटिफिकेशन में आजना है फरस्ट ओफ वाल इस तरह का इंट्रोफेस आपके सामने आ लेकिन आपको करना क्या है आल एपस पर क्लिक करना है समान गत्मान जो एपस हैं सिस्टम के और जो प्ले स्टोर से आपने की हैं सबी की सबी यहां पर शो हो रहें आपको उनको आपको स्लेक्ट करना है फार्जमपल मैं दोस्तों गूगल क्रोम को स्लेक्ट कर लेता हूं जो notification है वो अगर गलती से clear हो जाते हैं तो आपको आजना है notification history में इसको आपने on रखना है यहाँ पर आपको वो notification मिल जाएगा जिस जिसका notification आपने गलती से clear कर दिया है तो यह तब ही आपके पास होगा क्योंकि जब notification आया होगा मेरे पास सब्सक्राइब कोई भी notification माजूद नहीं है आगे बढ़ते हैं नेक्स दोस्तों यहाँ पर आपके पास device and app notification को option मिल जाता है यहाँ पर आप देखिए के android auto and system home screen के लिए allowed है बड़ दोस्तों google play service and android system intelligence यह अलाव नहीं है और आपने इसको अलाव करना भी नहीं है अगे बढ़ते हैं bubbles यहाँ पर क्लिक करता हू आपने notification किस तरह देखने bubbles के अंदर तो आप on रख सकते हैं आपको bubbles के अंदर यह notification दिखाए देंगे इस तरह से जैसे यह icon बने हुए सेमे दोस्तों आप पास नीचे एक lines के अंदर notification होंगे जो जिसको bubble कहा गया है आगे बढ़ते हैं यहाँ पर है notification on lock screen यह बड़ी important setting है इ your conversation default and silent आपको पास जो conversation means जो लिखा हुए है जो content है message है या WhatsApp है तो उसके अंदर क्या लिखा हुए है first option select करेंगे तो वह दोस्तों आपका notification भी आएगा और उसके अंदर लिखा गया हुए वह भी शोगा है second option है दोस्तों hide silent conversation and notification आपको बास notification के अंदर क्या लिखा हुए है न notification हाई नहीं होगा sorry silent होगा sound सुनाई नहीं देगा इस स्क्रीज को आपने माइड में रखना है उसमें लिखा गया हुए content क्या है वो निशोगा third पर देखिए don't show any notification इससे तो दोस्तों notification आपके पास ऐसे समझें आएगा नहीं show ही ना होना यही मतलब है यही means है कि notification ही नहीं हो यह now set कर सकते हैं यह है दोस्तों hide silent notification in status bar अब दोस्तों status bar क्यों होता है यह नोटिकेशन पैनल भीज को कहते हैं आपको आस notification आ जाए hide हो और silent हो वो आप सेट कर सकते हैं allow notification sunnosing अब आप अगर दोस्तों इसको on करते हैं जैसा कि alarm के अंदर होता है आप sunnosing आपने सेट कियो है तो थोड़ी थोड़ी दिरबाद वो बजता रहता है alarm तो मैं आपको recommend नहीं करूंगा इसको on रखे लेकिन अगर आप रखना जाते हैं तो दोस्तों रख सकते हैं लेकिन में दोस्तों आपको बना वहाँ देगा यह नंबर आप इसकर नंबर सेट है मैं नंबर ही आपको recommend करूंगा डॉट्स दोस्तों नहीं recommend करूंगा बाकि आपकी चाहसे यहां रहा है दोस्तों डिफार्ड notification sound यहां पर आप दोस्तों बैल सेट करें लें नोटिकर फार नोटि को कुछ भी दोस्तों नहीं आएगा आपके बात और यह वायर्लस अमरेंसी अलर्ट इन्हेंस नोटिकेशन इसको आपको थोड़ा अच्छे से समझ लेना है बेसकिलिए यह जो फीचर है दोस्तों आपकी AI बेस पर वर्क करें और मैं recommend नहीं करूंगा इसको यूज करने का दोस्तों मैंने ना personal इसको यूज किया है और नहीं यह recommended है अब दोस्तों आपको auto reply मिल जाएंगे for notification अगर what's up for example आ गया है तो इसको auto reply ही set कर सकते हैं आप या जैसे किसी ने आप से high किया है तो आप भी reply में हाई कर सकते हैं या कोई दोस्तों जो quick replies होते हैं वो आपका smartphone AI को यूज करके एक छोटे-छोटे quick replies आपको बना देगा जो आप यूज कर सके हैं मैं इसको दोस्तों recommend आपको बिलगोल भी नहीं करता कि आप इसको यूज करें कि इससे आपकी privacy खत्रे में आ सकती है ऐसा मुझे लग रहा है यह मेरी personal thinking है बट उसको यूज करना चाहते है आप कर सकते हैं तो यह थी आज की वीडियो आई नो दोस्तों वीडियो लंबी हो गी है बट मैंने एक एक चीज दोस्तों आपको डिटेल से बता दिये इसके बाद कभी भी दोस्तों notification को लेकर दोस्तों आपकी जो problem है वो दोस्तों आपको face नहीं करना पड़ेगी वीडिय पिछले की वीडियो को लाइक कीजिए अगर आप हमारे चैनल फर्स टाइब हैं चैनल को स्क्राइब कीजिए आके इन फ्योचर मैं जो वीडियो अप्लोड करूं उसको notification आपको मिल जाए थैंक्स और आजी